Okay so hello everyone, आज हम लोग न्यू वीडियो के साथ न्यू haircut सीखने वाले हैं। जी हाँ दोस्तों, आज का haircut है feather with layer haircut, जिसमें आप लोग को काफ़ी अच्छा फेदर लुक मिलने वाला है। तो आप लोग हेयर्स का लेंथ देख सकते हो कि नॉर्मल मीडियम लेंथ है। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे, हमारे जो दोनों एब्रोज है उनके मिडल से सेक्शंस लेंगे और ये लेंगे हम पिरामिड सेक्शंस। पिरामिड सेक्शन यानी कि ट्रायंगल सेक्शन। तो जिन लोगों ने सेक्शनिंग का वीडियोस नहीं देखा है कि कौन से सेक्शंस को क्या बोला जाता है, तो सेक्शनिंग के ऊपर पूरा वीडियो हमारा डिटेल में है। तो जाइए दोस्तों और वहां पर जाकर आप लोग देख सकते हो हमारे चैनल में। तो चलिए सबसे पहले हमने ट्रायंगल सेक्शंस ले लिया है और क्लाइंट को पहले कंफर्म कर लेंगे कि उन्हें लेंथ कितना कट करना है। तो हमने क्लाइंट से कंफर्म कर लिया है और अब हम करते हैं कट। तो ये जैसे कि हमने कट किया, ये है हमारा गाइडलाइन। अब इसी गाइडलाइन को हम दो पार्ट में करेंगे डिवाइड और then हमारा स्टार्ट होगा फेदर देने का haircut. तो देखिए इसे हमने दो पार्ट में डिवाइड किया। तो दोस्तों फटाफट वीडियो पर पहली बार आया हो तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर लीजिए अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं की हो। तो चलिए वीडियो को लाइक कर लिए होंगे आप लोग, क्योंकि आप लोग को पता है कि काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो रहती है हमारी। तो चलिए अब हम आ चुके हैं, हम फर्स्ट जो हमने सेक्शंस लिया, एक पतला सा सेक्शंस लिया है और फिंगर को देखिए किस तरह से क्रॉस करते हुए और जो हमें गाइडलाइन दिख रही है उसी गाइडलाइन तक हमें करना है इसे कट। और उसके बाद जब आप देखोगे तो आपको front में फेदर लुक मिलेगा। तो चलिए इसी तरह हम लोग step by step पतले पतले सेक्शंस लेते जाएंगे, बट हमारे गाइडलाइन होते जाएंगे चेंज। जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले हमने जो गाइडलाइन लिया था, जो पहले हमने कट किया था वही गाइडलाइन था, बट अब जो हमारा लास्ट का जो पॉइंट रहेगा वो हमारा गाइडलाइन हो गया है। अब उस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हमें जितना हमारा गाइडलाइन आएगा वहाँ पे हम कट करेंगे। तो आप लोग ध्यान रखिए कि फिंगर आप लोग का क्रॉस रहना चाहिए और जो आपकी ग्रिपिंग है वो ग्रिपिंग आप लोग की काफ़ी अच्छी रहनी चाहिए, क्योंकि अगर प्रॉपर तरीके से ग्रिपिंग नहीं रहा तो आप लोग के फिंगर से वो हेयर्स निकल जाएंगे, जिससे कि haircut प्रॉपर नहीं हो पाएगा या फिर लूज हो जाएंगे। जिस तरह हमें एकदम प्रॉपर स्ट्रेट चाहिए, जिस तरह हम कट कर रहे हैं देखिए उस तरह का टाइट ग्रिपिंग नहीं आएगा। तो आप लोग को ध्यान रखना है और हमेशा आपकी फिंगर की ग्रिपिंग अच्छी होनी चाहिए। तो देखिए हम लोग step by step कट करते जा रहे हैं और कितना बेहतरीन सा हमें फेदर लुक मिलते जा रहा है। अभी हमारा लास्ट जो हमारा लेंथ है वो लेंथ को हम कट कर रहे हैं। तो लास्ट के लेंथ को भी आप लोग को उसी तरह कट करना है। जब आप लोग का एक बार पूरा वन साइड का हो जाए तब आप लोग को उसमें एक न्यू टेक्निक यूज़ करना है। क्या यूज़ करना है जिससे कि हमारा लेंथ जो हमने कट किया है वो प्रॉपर तरीके से पूरा एक इक्वल लुक में आए। तो जब भी आप लोग का hair cut feather cut complete हो जाए तब आप लोग को लेना है पूरे हेयर्स को और पूरे हेयर्स को अच्छे तरीके से एक ही सेक्शनिंग में कर लेना है। और उसके बाद में कान के ऊपर से देख सकते हो आप लोग कि मैंने कान के ऊपर से पूरे हेयर्स को लिया है और इसे हमें करना है आगे की तरफ लेना है और आगे की तरफ लेके आप लोग को जिस तरह हम फेदर कट करते हैं उसी लुक में आप लोग को लेना है पूरा एक साथ पूरा सेक्शंस। और उसके बाद में टाइट ग्रिपिंग लेना है और हो सके तो दो से तीन बार चार बार जितनी बार भी आप लोग कोम कर सको कोम करिए। और उसके बाद जब आप लोगों को लगे कि हाँ परफेक्ट तरीके से अब हमारे हेयर्स में पूरे आ चुके हैं तब आपको करना है इसे कट। तो देखिए इवन कट करना है आप लोग को, जो भी अनइवन रहेंगे हेयर्स उसको कट करना है और नीचे से कट करते हुए आप लोग को जो हमारा गाइडलाइन है वहाँ तक लेके जाना है और फिर आप लोग को इस तरह का लुक मिलेगा। देखिए आपने कितना बेहतरीन सा फेदर लुक मिला। जब हम इसे स्टाइलिंग देंगे तो और भी ज़्यादा अमेजिंग लगेगा। तो दोस्तों ये सब ग्रिपिंग अच्छी तरीके से फिंगर में हमारे आए, प्रॉपर तरीके से haircut कट हो, ये सब के लिए आप लोग को सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप लोग का हेयर्स अच्छी तरीके से वॉश होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, अगर हेयर्स आप लोग के ड्राई हैं, अच्छे तरीके से वॉश नहीं है, तो आप लोग को इतना प्रॉपर तरीके से फिंगर में ग्रिपिंग नहीं आएगा, हेयर्स हमारे फिंगर से निकलते जाते हैं। तो उसके लिए आप लोग को शैम्पू और कंडीशनर करना है लॉरियल का ही, और शैम्पू के बाद कंडीशनर कंपलसरी है, ये नहीं कि खाली शैम्पू कर दिया और फिर आपने haircut करना स्टार्ट किया, नहीं, शैम्पू से हमारे हेयर ड्राई हो जाते हैं बट उसके बाद में हम जैसा लुक चाहिए वो मिलता नहीं है। तो जब कंडीशनर करते हैं तो हेयर्स काफ़ी सॉफ्ट हो जाते हैं। तो बहुत लोग का ये डाउट रहता है और क्वेश्चन रहता है कि सर आप haircut से पहले क्या यूज़ करते हो, शैम्पू और कंडीशनर। तो हम शैम्पू कंडीशनर को अच्छी तरीके से यूज़ करते हैं जिससे कि हमें अच्छा ग्रिपिंग मिलता है। तो देखिए अब हम आ चुके हैं अपोजिट साइड के सेक्शंस पर, और वहाँ पर भी हमने हमारा गाइडलाइन जो था उसी गाइडलाइन के अकॉर्डिंग हम नीचे क्रॉस की तरफ कट करते जा रहे हैं और हमें एक अच्छा सा बेहतरीन फेदर लुक मिलते जा रहा है। तो दोस्तों अगर आप लोग को इस haircut से रिलेटेड या फिर कोई भी हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड जो भी डाउट है, आप लोग मेरे Instagram पर मुझे फॉलो करके मुझे क्वेश्चन कर सकते हो, जहां पर आप लोग को बहुत जल्द ही रिप्लाई मिलता है। तो Instagram आईडी आप लोग को पता है हेयर स्टाइलिश रोहित, लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां पर जाइए फॉलो करिए और वहां पर आप लोग जो भी आप लोग के हेयर से रिलेटेड डाउट है आप लोग मुझे क्वेश्चन कर सकते हो। और अभी बहुत सारे कलर से रिलेटेड भी वीडियोज़ आने वाले हैं, तो आप लोग अपना प्यार इसी तरह बनाए रखो और वीडियोज़ देखते रहो ताकि जितना ज़्यादा हो सके आप लोग को भी नॉलेज मिलती रहे। तो चलिए हम step by step पूरा haircut करते जा रहे हैं और हमारा फेदर लुक हो चुका है। तो जैसे कि मैंने आप लोग को बताया कि जब आप लोग का पूरा haircut कंप्लीट हो जाए तब आप लोग को पूरा हेयर एक साथ लेना है और कट करना है। तो अभी फिलहाल हम लोग लास्ट वाला सेक्शन जो हमारा फाइनल लेंथ सेक्शन है उसे कट कर रहे हैं। आप लोग को एक बात बता दें कि जब भी आप लोग ये haircut करोगे आप लोग देखोगे कि बैक साइड में एकदम प्रॉपर वी टाइप का शेप आ जाता है। तो बहुत लोगों का ये रहता है कि सर वी टाइप का शेप किस तरह आए, we haircut कैसे करें, बैक साइड में लेंथ में वी टाइप का शेप आए। तो जब भी आप लोग डीप फेदर कट करोगे तो आप लोग को डीप वी शेप आप लोग को बैक साइड में मिल जाएगा। तो किस तरह मिलेगा मैं आप लोग को दिखाता हूँ। तो चलिए हम इसे कट कर लेते हैं। जैसे कि हमें गाइडलाइन मिला और जो भी अनइवन हेयर से हमने उसे किया कट। तो वो कट करने के बाद में जब हम इसे लास्ट में कान के ऊपर से लेकर ये कट करते हैं तो जो भी अनइवन हेयर्स और जो भी परफेक्ट लुक रहता है वो हमारा इस लुक में, इस वाले सेक्शंस में आ जाता है। इसीलिए इसे करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए हमने कर दिया हमारा कट कंप्लीट और देख सकते हो आप लोग कि कितना बेहतरीन सा फेदर आ रहा है और हमारा लेंथ भी काफ़ी मेंटेन है। और आप लोग को लेफ्ट और राइट दोनों साइड का देख सकते हो कि दोनों में हमें फेदर लुक मिल रहा है। तो चलिए अब मैं आप लोग को दिखाऊंगा बैक साइड का जो हमारा लेंथ है वो लेंथ भी हमारा मेंटेन है। तो ये haircut आप लोग उन्हीं हेयर्स पर करिए जिन्हें ज़्यादा हेयर्स चाहिए, अनलिमिटेड लेयर चाहिए। और इसमें आप लोग को front में फेदर लुक तो मिलेगा ही, लेकिन जब आप क्लिपिंग करोगे या फिर ओपन रखोगे तो आप लोग को पूरा टॉप टू बॉटम तक एकदम बेहतरीन सा लेयर मिलता है। तो मैं आप लोग को फाइनल रिजल्ट दिखाऊंगा और ब्लो ड्राई किस तरह करना है वो भी मैं आप लोग को बताऊंगा ताकि आप लोग को कोई भी डाउट ना रह जाए। तो जैसे देखिए मैं बैक साइड में बता रहा था कि बैक साइड में हमें एक अच्छा सा वी शेप मिलेगा, तो आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी बेहतरीन सा वी टाइप में शेप आ चुका है। अब खाली जो भी अनइवन हेयर्स हमें दिखेंगे हमें बस उसे नॉर्मली तरीके से कट कर लेना है। जो भी पतले और थीन हेयर लगेंगे बस उसे ही कट करना है और हमारा वी शेप हमारे बैक साइड का रेडी है। तो चलिए ब्लो ड्राई के लिए आते हैं। तो ब्लो ड्राई के लिए हम यूज़ करेंगे आइकॉनिक का मशीन और आइकॉनिक के ही ब्रश यूज़ करना है, मिडल ब्रश यूज़ करना है, मिडल ब्रिक ब्रश, और मिडल ब्रिक ब्रश से ही आप लोग को देना है इनमें ब्लो ड्राई। तो इनमें ब्लो ड्राई करने के लिए देखिए सबसे पहले रूट में और मिडल लेंथ तक ब्लो ड्राई करना है। उसके बाद में जो बॉटम एरिया है उसे अच्छी तरीके से इनमें ब्लो ड्राई करना है और 90-45 डिग्री में ऊपर की तरफ लोगे तो एक बेहतरीन सा आप लोग को बाउंस लुक मिलेगा। तो अब आ चुके हैं हम लोग front का लुक जो कि फॉल में, और फ्लिक्स को जब भी आप लोग कट करिए, कट करने के बाद में एक अच्छी तरीके से ब्लो ड्राई भी होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर प्रॉपर तरीके से ब्लो ड्राई नहीं रहेगा, इन और आउट का कॉम्बिनेशन नहीं रहेगा तो फिर आप लोग को इशू होगा। अगर ब्लो ड्राई का वीडियो देखना है तो अभी जस्ट हमने लेटेस्ट एक ब्लो ड्राई का वीडियो डाला है, वो जाकर आप लोग देख सकते हो। तो चलिए अब हमें आप लोग को दिखाने वाला एक फाइनल रिजल्ट हमारे Haircut का, और किस तरह से आप लोग को ये फेदर लुक को कोम करना है, किस ब्रश से करना है वो भी देखिए। तो पहले आप लोग फॉल देख लीजिए, तो कितना बेहतरीन सा फॉल हमारा आ चुका है front में, ये देखिए। और आप लोग का front का लुक दिखाता हूँ जो हमने फेदर लुक किया है वो। अब मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि इसे किस तरह से हमें ब्रशिंग करना है। तो ब्रश करने का भी एक टेक्निक होता है, जो फेदर लुक होता है उसका ब्रश करने का टेक्निक थोड़ा सा अलग होता है। आप लोग को यूज़ करना है पैडल ब्रश, जो कि फ्लैट ब्रश होता है, आप लोग को पता है, उसी ब्रश से आप लोग को करना है ब्रशिंग। तो देखिए किस तरह करना है आप लोग को, देखिए इस तरह से आप लोग को ब्रशिंग देना है ताकि आप लोग का जो फेदर लुक है वो बहुत ही बेहतरीन सा आए। देख सकते हो आप लोग। आप लोग का अगर मेरा थोड़ा भी वर्क अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है तो कमेंट्स करिए।
ओके सो हेलो एवरीवन, आज का जो वीडियो एक रिक्वेस्ट वीडियो है। अगर आप लोग को मेरा वर्क 10% भी अच्छा लगता है, आप लोग को मेरे वीडियो से कुछ ना कुछ सीखने मिलता है, तो आप लोग मेरी एक छोटी सी हेल्प कर सकते हैं। आप लोग मेरे।
सैलून के नेम को गूगल पर सर्च करिए, तो गूगल पर डालिए Rohit Family SALON। जब आप Rohit Family SALON डालोगे तो जो भी लोकेशन है वो मेरा ओपन हो जाएगा। तो उसके बाद जो आपको सामने ऑप्शंस दिख रहे हैं, overview, review, service, update, photos, about, तो आप लोग को जाना है रिव्यू में। तो देख सकते हो ये रिव्यू, इस पर क्लिक करिए और क्लिक करने का जब नीचे जाओगे तो आप लोग को यहाँ पर 5 स्टार दिखेंगे। तो आप लोग को देना है 5 स्टार, और 5 स्टार देने के बाद में यहाँ पर ऐसा बॉक्स ओपन होगा जहाँ पर आप लोग मेरे हेयर सर्विस के रिलेटेड आप लोग कमेंट्स कर सकते हो कि आपको कितना अच्छा मेरा वर्क लगता है। तो दोस्तों ये करने के बाद पोस्ट करिए और पोस्ट हो जाए तब आप लोग का इस तरह का डन आएगा। तो डन करिए और डन करने के बाद में आप लोग का जो भी स्टार दिया हुआ है वो नीचे आ जाएगा। तो देखिए नीचे स्क्रॉल करने के बाद में ऐसा, तो इसे स्क्रीनशॉट मारिए और मुझे Instagram पर मैसेज करिए, जहां पर मैं आप लोग के डाउट का बहुत जल्दी रिप्लाई करूंगा।